इस बीच एक और बड़ी खबर आपको बता दे और अंगाबाद से सीम नितेश कुमार पर कुरसी फेखनी की कोशिश की गई समाधान यात्रा के दौरान और अंगाबाद में घटना हुई ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और अंगाबाद से सीम नितेश पर कुरसी फेकने की कोशिश की गई समाधान यात्रा के दौरान और अंगाबाद में घटना हुई तो देखे आपको तस्विरे भी दिखा रहे हैं आज मुख्यमंत्री और अंगाबाद पहुँचे थे तो देखे आपको तस्विरे भी दिखा रहे हैं आप देख सकते हैं तस्विरों में किस तरीके से कुशिश की गई मुख्यमंत्री पर कुरसी फेकने की और इसी खबर पर जादा जानकारे देंगे समवादाता रजनीश हमारे साथ फोन लाइन पर जोड़ गए हैं रजनीश देखे आज और अंगाबाद मुख्यमंत्री की समाधान यात्रा पहुंची थी जानकारी मिल रही है किस कारण से इन्हों ने इस तरह की हरकत की है लेकिन ये बहुत ही प्रकासिक चूक है जिस तरीके से मुख्यमंत्री के ओपर कुर्टी सेंटी के और मुख्यमंत्री बाल बाल बचे है बिलकुल उनके सामने कुर्टी की रही है जो इस तरीके से मुख्यमंत्री के सामने कि मुख्यमंतनीरी की विदाब सवाहती विए पर लेहाजा प्रिशासन पर भी सवाल खड़े होते हैं। लेहाज प्रिशासन की तरफ से क्या कुछ का आ गया है क्या पहचान हो पाई है कौन से लोग थे कौन से शरार्ती तत्व थे जो इस तौरान इस तरीकी की गटना कौन जाम देने की कोशिश कर रहे थे पुलिस अब इन लोगों की सिनाथ करने की कोशिश कर रहे हैं। अब इतक ये जानकारी नहीं मिलता है कि इनकी मंता क्या थी क्यों इन्होंने अत्ना आक्रोश वर्ट किया और ये आक्रोश वर्ट करने ये कौन ता तरीका था था क्या कोई और समाजिस्टा तुसरे जो इस पूरी भीर में गुंत रहे थे और मुख्य मंत्री का इस तरीके से विलोस करना चाहरे थे पुलिस इसकी जाज कर रहे हैं जैसे जाज की बाते सामने आएगी इसके वादम दक्तरकों को बता पाएंगा कि आखिर वो कौन लोग के जो नहीं इस तरीके की हरकत की है जै ठीक है रजन्य शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों के लिए तो देखिए एक्स्क्यूसिफ तस्विर आपको दिखा रहे हैं और अंगा बाद आज मुख्य मंत्री की समाधान यात्रा पहुंची थी और इस तोरा नितेश कुमार पर कुर्सी फेकने की कोशिश की गड़ी